These are called eyebrows and eyebrows undoubtedly define your face. अगर आप कोई ऐसे जन है जिनकी eyebrows बहुत ही पतली है, बहुत ही लो डेंसिटी की है, तो आप समझ सकते हैं मैं यहाँ पर क्या कहना चाहती हूँ, क्योंकि जिनकी eyebrows फुलर होती है, थिकर होती है, उन्हें तो सिर्फ पार्लर जाकर ट्रिम कराना होता है, पर जिनकी eyebrows काफी नाम मात्र की होती है वो पार्लर जाएं क्या और eyebrows कराएं क्या। आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक बेहतरीन सी रेमेडी शेयर कर रही हूं आपकी eyebrows को थिकर एंड फुलर बनाने के लिए। अगर आपके eyelashes बहुत ज्यादा गिरते हैं and they are not properly defined, heavy रहते हैं, तो भी आज की रेमेडी आपके लिए काफी ज्यादा कारगर साबित हो सकती है। ना केवल दिस, अगर आप कोई मेल हैं जिनकी दाढ़ी में आपको पैचेस आते हैं और फुलर ग्रोथ नहीं है आपकी दाढ़ी में, तो ये रेमेडी आपके लिए भी काफी कारगर साबित हो सकती है। ध्यान से सुनिए क्या करना है एंड ऑल्सो क्या नहीं करना है। So let's check out what needs to be done. Hello to my beautiful people out there और very warm welcome to the channel. आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, खुश हैं, अपना ख्याल रख रहे हैं और काफी एंथुजियास्टिकली अपने काम कर रहे हैं। That's very important. आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही सिंपल सी रेमेडी शेयर कर रही हूँ जिसके यूजेज से आप अपनी eyebrows को बहुत थिकर कर सकते हैं, eyelashes को बहुत ही लशस कर सकते हैं एंड ऑल्सो वो सभी के सभी मेल्स जो अपनी दाढ़ी में वो पैचेस नहीं चाहते हैं, you want fuller growth for yourself, इन तीनों ही चीजों के लिए आज की रेमेडी रामबाण साबित हो सकती है, प्रोवाइडेड आप इसको एग्जैक्टली ऐसे ही फॉलो करें जैसा मैं आपको बता रही हूँ। ऑल्सो सिर्फ फॉलो नहीं करना है, कुछ चीजें हैं जिन्हें समझना है। वंस you understand it तो आप कोई भी गलती नहीं करेंगे। देखिए इंटरनेट में इतनी सारी रेमेडीज हैं जहां पर पेट्रोलियम जेली का इस्तेमाल हो रहा है, जहां पर प्याज का इस्तेमाल हो रहा है, जहां पर बहुत सारी चीजें हो रही हैं। देखिए I would not suggest that, absolutely not. Intelligence is not only what you are trying but also what you are avoiding, है ना। बहुत बहुत गहरी बात कही है मैंने, अगर समझ सकें आप तो। प्याज का रस आपके बालों को, जो जो आपका स्कैल्प है उसमें ग्रोथ के लिए काफी पोटेंट है अनडाउटेडली, लेकिन प्याज का रस आपके चेहरे पर इस्तेमाल के लिए बिल्कुल भी नहीं है। At least I would never suggest that, क्योंकि ये काफी पंजेंट स्मेल का होता है, काफी स्ट्रांग होता है। देखिए नेचर में जितनी भी चीजें हैं हम उनको जज कर सके इसलिए उनमें स्मेल है, और जिसमें बहुत पंजेंट स्मेल है that would surely not be for your skin, at least आपके फेस के स्किन के लिए बिल्कुल भी नहीं। इसीलिए प्लीज बहिष्कार कर दीजिए प्याज के रस का for your face in any any way. Number two, petroleum jelly. देखिए क्लास सिक्स्थ में एनसीईआरटी की बुक जिन्होंने पढ़ी है उसमें एक एक्टिविटी थी जहां पर टेस्ट ट्यूब को हमने ब्लॉक किया था using Vaseline, if you all remember. तो वहां पे उसका काम क्या था, if you could remember and recollect again, no let me remind you कि हमने उसमें पेट्रोलियम जेली लगाई थी ताकि उसमें एयर ब्लॉक कर सके। जी हाँ, तो पेट्रोलियम जेली आपके फेस के पोर्स के लिए एग्जैक्टली वही काम करती है, इट ब्लॉक्स इट। हम अपने पोर्स को रेजुविनेट करना चाहते हैं कि वो हेल्दी वो में, वे में ग्रो करे, ना कि उसे ब्लॉक करना है। तो Vaseline is not for your hair and not for your skin for sure. I will tell you, मतलब यूज कर सकते हैं in some ways, but not direct application on to your at least follicles को ब्लॉक नहीं कर सकते। सो प्लीज जितनी भी रेमेडीज हैं, भले ही उनमें मिलियन व्यूज है, I don't care, they are not for your face for sure. So now my family is well equipped कि क्या नहीं करना है। नाउ कम्स क्या करना है। सबसे पहली रेमेडी जो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगी, इट्स वेरी सिंपल। इसके लिए आपको लेना है कैस्टर ऑयल यानी कि अरंडी का तेल, and number 2 vitamin E oil. अगर नहीं है तो स्वीट आमंड ऑयल तेल भी आप ले सकते हैं। इन दोनों ही तेल को आपको इक्वल क्वांटिटी में अपने हाथों में लेना है and apply it on your eyebrows. लेकिन अगर आप बहुत सीरियस हैं कि आपको आईब्राउज ग्रो करनी ही करनी है, आई वुड सजेस्ट कि आप ये लेकर आ सकते हैं। This is nothing but a roll on bottle, बहुत इजीली आपको मिल जाएगी, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। ये एक रोल ऑन बॉटल है, ये बहुत अच्छे से यू नो इजीली डिटैच हो जाती है, मुझसे अभी नहीं हो रही है बट डिटैच हो जाती है। इसके अंदर आप फिल कर सकते हैं आधा कैस्टर ऑयल एंड आधा विटामिन ई ऑयल। डन, इसको आप बंद कर दीजिए। ये एक बॉल है इसके आगे, रोल ऑन बॉल, एंड आप इसको जितनी बार अप्लाई करना है शेक कीजिए और अपने आईब्रोज पे इस तरह से लगा लीजिए। सिंपल, इतना इजी। जी हाँ, इतना इजी। देखिए ये इजी है फॉर श्योर, लेकिन इसके अंदर जो आपने अरंडी का तेल डाला है ना, कैस्टर ऑयल, ये एक यू नो क्या बोलते हैं उसको, कुछ बहुत ही मतलब सुप्रीम जो हो सकता है ना आपकी स्किन के लिए, वो कैस्टर ऑयल है। पर क्योंकि ये काफी थिक होता है, it's not very comfortable to be you know used on the skin, तो काफी कम यूज करते हैं। But castor oil is just amazing for your skin and for your hair, समझे आप? तो यहाँ पर स्किन भी है, फेशियल स्किन एंड हेयर भी है, तो दोनों के लिए castor oil could be the magic that you are waiting for. Vitamin E oil हमने क्यों लिया है? क्योंकि विटामिन ई के अंदर बहुत, देखिए कैस्टर ऑयल काफी थिक होता है, है ना, तो जल्दी से पेनिट्रेट नहीं करता। लेकिन विटामिन ई क्या करता है, विटामिन ई तो आप लगाओ और सीधा स्किन के अंदर जाता है। तो जब दोनों को हमने मिक्स किया है तो आप समझ रहे हैं कितनी इंटेलिजेंटली हमने काम किया है। Castor oil is actually working on the follicles, उसको नरिश कर रहा है, एंड विटामिन ई उसको बहुत इजीली लेकर एब्जॉर्ब हो रहा है स्किन में। You get that? It's that potent. Now ये तो हो गई रेमेडी उनके लिए जिनको सिर्फ आईब्रोज के बाल बढ़ाने हैं। अब वो लोग क्या जिनको eyelashes बढ़ानी है। कुछ लोगों को चैनल पे डाउट होता है कि मैंने फॉल्स लैशेस लगा रखी हैं। जी बिल्कुल भी नहीं। अब आप देख सकते हैं, this is my real lash. I don't know how to show it, but this is what it looks like. These are my real lashes. Done.
कैसे दिखाते हैं? Okay, so these are my real lashes and I apply mascara for sure. You all know I love eye makeup, but I don't put false lashes at all. So uh, अगर आप चाहते हैं कि आपके थिकर ग्रोथ हो, स्पेशली eyelashes की, आई वुड सजेस्ट कि आप, these are my brushes, sorry, so आप ऐसा एक ब्रश लेकर आ सकते हैं, मस्कारा ब्रश। ये ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं, मैं लिंक नीचे दे दूंगी। एंड आपको क्या करना है, आपको यही ऑयल जो आपने प्रिपेयर किया है आप अपनी eyebrows पे लगाइए, like so, brush it with your mascara brush like so. देखिए बहुत सारे गैप्स हैं मेरे eyebrows में, so I fill them, I I show it to afterwards कि मैं कैसे फिल करती हूँ। And you brush your eyebrows like so, done. And आप इसको रोल ऑन से आपने पहले लगा दिया अपना ऑयल, एंड then इससे आप इसको ब्रश करेंगे properly. Actually what are you doing is, आप उसको you know penetrate करने के लिए हेल्प कर रहे हैं, right? It's kind of a massage, you can say you are massaging it to go deep into the skin like so, and you combing it like so. Done, that's all, right? And another, आप दोबारा इसको ऑयल में डिप करेंगे and you put on your lashes like so. ऐसे करके आप अपने eyelashes में लगा देंगे। सिंपल, आंख पे लग जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इट्स एब्सोल्युटली सेफ। जबरदस्ती मत लगाइए ऑब्वियसली, बट अगर लग जाता है तो कोई परेशानी नहीं है, बहुत अच्छी नींद आती है एंड आप आराम से सो जाएंगे। ऑब्वियसली सोते समय करना है, लगा के दिन भर में बाहर नहीं जाना है, फिर चिपक जाएगा सब कुछ। तो सोते समय की प्रक्रियाएं हैं ये सारी, हाँ, just if I am not clear to everybody. To all the boys जिनको अपने पैचेस कवर करने हैं, वो दोबारा से रोल ऑन प्रिपेयर करेंगे, अपने पर्टिकुलर पैच पर इसको लगाएंगे and you are going to use the mascara brush और मे बी स्मॉल कोम्ब आप ले सकते हैं, छोटी कंघी, एंड उससे आप इसको ब्रश करेंगे। देखिए पर्पस समझिए, हम उस पर्टिकुलर पैच को एक तो न्यूट्रिशन दे रहे हैं in the form of the oil, and उसके बाद हम उसके बाद उसको यू नो फैसिलिटेट कर रहे हैं somehow, we are just pushing it, poking it and telling it to just go deep into the skin, so that वहां के जब फॉलिकल्स हैं वो नरिश होंगे तो अपना काम ज्यादा बेहतर करेंगे। हाँ, अगर वहां हेयर फॉलिकल्स ही नहीं है then we can not help it for sure, but अगर फॉलिकल्स हैं और बहुत माइन्यूट हेयर वहां पर आ रहे हैं, उनको आप थोड़ा सा यू नो, हेल्दिफाई करना चाहते हैं तो आप ये स्टेप डेफिनेटली कर सकते हैं। इट इज वेरी सिंपल। आप लोग बोलेंगे ये क्या था, इतना सा रेमेडी। देखिए जो बहुत पोटेंट चीजें होती हैं ना वो बहुत सिंपल होती हैं, उसके लिए आपको कोई अगड़म शगड़म नहीं करना पड़ता। अगड़म शगड़म जब करना पड़ता है जिन चीजों के लिए, वो मैं आपको बता देती हूँ, but believe me for this particular remedy, specially for your eyebrows and for your you know eyelashes and patches, बहुत ही सिंपल और आसान सा ये तरीका है। आप रात को इसको प्रिपेयर करेंगे, रात मतलब जब भी प्रिपेयर कीजिए, रात को आपको अप्लाई करना है for your eyebrows and for your eyelashes and for your patches whatever. And आप उसके बाद इसको थोड़ा सा मसाज करेंगे using the brush itself, it will be easier, and then you sleep. तकिए पे लग जाएगा, I can't help it, like there is no cure for that. उल्टा क्यों सोएगा कोई, सीधे ही सोएंगे ना, तो नहीं लगेगा तकिए पे, डोंट वरी।
एंड उसके बाद आप next day morning please make sure आप अच्छे से अपने फेस को वॉश करें। कोई नेगेटिव इंपैक्ट कोई नेगेटिव इंपैक्ट नहीं है ऑब्वियसली, बट अगर ऑयल वहां पर रह जाएगा तो ड्यूरिंग द डे जब आप घर से बाहर जाएंगे तो वहां पर डर्ट, पोल्यूशन, ये वो सब चिपक सकता है, है ना, मेक सेंस। तो अच्छे से वॉश कीजिए बिकॉज कैस्टर ऑयल काफ़ी थिक होता है। मैं अपनी बहुत सारी वीडियोस में बोलती हूँ कि जब भी आप कैस्टर ऑयल का एप्लीकेशन कर रहे हैं प्लीज़ मेक श्योर कि आप अपने बालों को बहुत अच्छे से धोएं। तो इसीलिए यहाँ पर भी आप अपनी स्किन पर अप्लाई कर रहे हैं तो अपनी स्किन को बहुत अच्छे से नरिश करें। बहुत सारे लोगों को होगा कि हम पूरे चेहरे पे लगा लें क्या? लगा सकते हैं। अच्छा, तो फिर पूरे चेहरे में बाल आ जाएंगे, ऐसा कुछ? जी ऐसा बिल्कुल नहीं होता। देखिए हम लोग क्या कर रहे हैं, पहली बात तो जो मैं अपने पूरे परिवार को हमेशा सिखाना चाहती हूँ कि कभी भी हम अपनी बॉडी को हील नहीं करते, कदापि नहीं। इस गलतफहमी में मत रहिए कि आपने ये लगाया इस वजह से ऐसा हो रहा है। आप सिर्फ सर्कमस्टांसेस देते हैं अपनी स्किन को, यू नो फेवरेबल चीजें देते हैं और वो खुद को हील करते हैं। यहाँ पर हम उस पर्टिकुलर पॉइंट पर ज्यादा बाल चाहते हैं, you know we are working towards it, and आप वहां पर नरिशमेंट देते हैं उसको, जो मैक्सिमम पॉसिबल गुड नरिशमेंट है आप उसको दे रहे हैं। Now it is up to the skin to heal itself और नॉट, राइट? तो इसीलिए आप एग्जैक्टली यही काम कर रहे हैं। That's a lot of ज्ञान for today's video I suppose, लेकिन प्लीज आप इसको समझिए, इट्स वेरी सिंपल। कोई अगर आप डाउट रखेंगे ना तो मैं बोलती हूँ मत रखिए, मत करिए, करिए ही मत। जी हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट है to believe in the remedy. Once you believe in the remedy, फिर आप देखिए it is going to bear wonderful results for you. मैं आपको बता रही थी कि मेरी eyebrows is not very full, you see, और इस बार तो और पतली कर दी, खैर एनीवेज। तो इसको मैं कैसे फुल करती हूँ, मैं कोई भी डार्कर आई शेडो ले लेती हूँ, कोई भी नहीं, ऑब्वियसली थोड़ा डार्क लेना पड़ेगा। And I have this brush, you know angular brush with me, ये है बाय द बॉडी शॉप, मैं सबके लिंक नीचे दे दूंगी, ठीक है। और ये है मेरा आई शेडो का पैलेट, मतलब ये तीनों तो मैं यूज ही नहीं करती, बस ये वाला सबसे ज़्यादा यूज होता है। देखो मैंने बताया था ना मेरा ब्लैक आई शेडो सबसे फेवरेट है, बस। तो मैं इसको लेती हूँ एंगुलर ब्रश में, right, and I shape my brow just like that, right. अब अच्छी क्वालिटी का आई शेडो लेना आवश्यक है ना यहाँ पे। ये एन वाई एक्स का है, आप कोई भी ले सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। कौन सा न्यूट्रिटिव है ये, बट ये है कि like so I can do that, देखा। So that's how you shape your brows, simple, right. ऐसी मैं दूसरी तरफ फिल करती हूँ। सो इट्स दैट सिंपल. मैं आपको इसलिए दिखा रही हूँ कि जब तक आप अपनी eyebrows को ग्रो करने के लिए रात को ये रेमेडी कर रहे हैं तब तक के लिए you can fill in your eyebrows, ऐसा कोई परेशानी नहीं है। ऐसा नहीं है कि भाई ग्रोथ रेमेडी कर रहे हैं तब तक क्या करें, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप तब तक फिल कर लीजिए, Right? I am happy with the density I have, मुझे कोई परेशानी नहीं है, मैं फिल कर लेती हूँ जब ज़रूरत होती है, जब नहीं होती तो मैं आपके सामने ऐसे ही आ जाती हूँ। देखा है आप लोगों ने। So, um, this is a very simple remedy, very easy remedy. आप इसको डेफिनेटली ट्राई कीजिए और फिर वापस आके हमारे साथ शेयर कीजिए। ऑब्वियसली एक दिन में थोड़ी बता दोगे कि भैया हो गया, रिजल्ट आ गया। बहुत सारे लोग लिखते भी हैं वैसे, जैसे मैं वीडियो अपलोड करती हूँ ना, नेक्स्ट डे बोलते रिजल्ट आ गया। So I don't know, but I am just saying कि आप इसको ट्राई कीजिए for a good, uh, at least 2 weeks try कीजिए एंड फिर बताइए आपके लिए कैसा रिजल्ट रहा। डोंट बी डिसहार्टेंड, ये बहुत कारगर रेमेडी है, विश्वास करिए और यूज़ करना स्टार्ट कर दीजिए and you are going to be really happy. And इस चैनल का ध्येय ही ये है कि आप लोग खुश रहें। बहुत ही सिंपल से तरीके हैं, इनको इस्तेमाल कीजिए, खुश रहिए, दुखी होने वाली तो कोई बात ही नहीं है, है ना। एंथुजियास्टिकली सारे काम करने हैं, तो इसको भी ट्राई कीजिए, वापस आके हम सबके साथ शेयर कीजिए कि आपके रिजल्ट्स कैसे रहे। I would love to hear it from all of you. मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for your skin, hair and health. तब तक के लिए enjoy yourself, have a happy time with your family and Preity Prerna के चैनल से जुड़े रहिए। I love you all, thank you for being here.